Dear modern champs, how are you all? I hope you all are fine and enjoying your studies at homes. Students, take out your SST books, open your chapter 10, My India, My Pride. बच्चों जिसमें हम पढ़ेंगे आज लीडर्स के बारे में कल हमने नेशनल सिंबल्स की बात की थी आज हम नेशनल लीडर्स की बात करेंगे। So there were many leaders who born on the India's earth बहुत से लीडर्स हैं जो इंडिया की सरफेस पे बॉर्न हुए थे जिनसे हम इंस्पायर्ड भी हैं। आज हम उनमें से कुछ के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं महात्मा गांधी की। मोहनदास करमचंद गांधी, उनका फुल नेम था मोहनदास करमचंद गांधी, जो कि बॉर्न हुए थे नाइनटीन अक्टूबर सेकेंड को एटीन नाइन एटीन सिक्सटी नाइन में पोरबंदर, गुजरात के गाँव में। ठीक है? वो एक लॉयर थे, एक पॉलिटिशियन थे, साथ ही साथ एक फ्रीडम फाइटर थे। इंडिया को उन्होंने फ्रीडम दिलाई थी ब्रिटिश रूलर्स से। उन्होंने हमेशा हमें यही सलाह दी थी बेटा कि हमें वेपन्स यानी कि हमें औजारों से नहीं, सत्य और अहिंसा से अपनी फ्रीडम मिलेगी। और साथ ही साथ वो बहुत ही सिंपल लाइफ जीने वाले, भगवान को मानने वाले और साथ ही साथ मेडिटेशन और फास्टिंग करने वाले, व्रत और उपवास रखने वाले थे। और उनका जो, उनकी मृत्यु जो है वो कब हुई थी? तीस जनवरी 1948 में उनकी डेथ हो गई थी, ठीक है? सो ये तो थे महात्मा गांधी के बारे में एक शॉर्ट नोटिस, ठीक है? आपने इसके, इसमें क्या पढ़ा? मोहनदास करमचंद गांधी जो थे वो सेकेंड अक्टूबर को बॉर्न हुए थे गुजरात में, वो लॉयर थे और पॉलिटिशियन थे, साथ ही साथ वो जो है फ्रीडम फाइटर भी थे। वो हमें सत्य और अहिंसा के मार्ग पे लेके चलते थे और उनकी डेथ जो है वो थर्टीएथ जनवरी 1948 में हो गई। अब हमारे नेक्स्ट फ्रीडम नेक्स्ट जो हैं लीडर वो हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू जो हैं हमारे फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे। फोर्टीन नवंबर nine eighteen nine eighty nine में इनका जन्म हुआ था इलाहाबाद में और इन्होंने जो है इंडिया के इंडिया में फ्रीडम फाइट मूवमेंट में इन्होंने ज्वाइन किया था और उसके बाद में ये हमारे फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर भी बने आफ्टर फ्रीडम। इन्हें बच्चों से बहुत प्यार था, इसीलिए इनका जो बर्थडे है उसे हम चिल्ड्रंस डे के रूप में मनाते हैं। Next is B R Ambedkar. Mahatma Gandhi और पंडित जवाहरलाल नेहरू को तो जिस तरीके से आप जानते हैं, क्या आप भीमराव अंबेडकर को भी जानते हैं? भीमराव अंबेडकर जो हैं वो एक पॉलिटिशियन, साथ ही साथ वो एक सोशल वर्कर भी थे। उन्होंने ही हमारा जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हो उसको लिखा है और इन्हें हम कहते हैं Indian constitution, father of Indian constitution.
इनका जन्म फोर्टीन अप्रैल 1891 में मध्य प्रदेश में हुआ था और इन्होंने लोगों के लिए इक्वालिटी और जस्टिस के लिए लड़ाई लड़ी थी, ठीक है। और साथ इनको जो है फर्स्ट लॉ मिनिस्टर के रूप में भी माना गया था आफ्टर फ्रीडम ऑफ इंडिया, ठीक। तो अब हम बात करेंगे बेटा अपने बुक वर्क की। कल हमने कीवर्ड्स अपनी कॉपी में फिल आउट कर लिए थे। आज सबसे पहले हम देखिए यहाँ करेंगे टिक द करेक्ट ऑप्शंस, आप अपनी कॉपी में फिल करेंगे। अशोक चक्रा में 24 स्पोक्स होते हैं। रविन्द्रनाथ टैगोर ने नेशनल एंथम कंपोज किया था। नेशनल फ्लावर जो है वो हमारा लोटस है एंड गांधी जी सेकेंड अक्टूबर को बॉर्न हुए थे। नेक्स्ट यहाँ पे हमें फिल इन द ब्लैंक्स को फिल आउट करना है। फिल इन द ब्लैंक्स में पहला है सत्यमेव जयते का मतलब क्या होता है? ट्रस्ट अलोन, ठीक है, ट्रम्प्स, इसको आपको लिखना है। और हमारा नेशनल फ्लैग जो है वो रेक्टेंगुलर शेप में होता है। बंकिम चंद्र चैटर्जी ने हमारा नेशनल सॉन्ग लिखा था। गंगा हमारी नेशनल रिवर है एंड बाबा साहब कहा जाता है भीमराव अंबेडकर को। National animal Bengal tiger, national fruit mango, national bird peacock and national tree banyan. Exercise C में आपको फिल करना है। कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.